हेलो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने अपना जो टॉपिक अभी चल रहा है हमारा वो है टाइप ऑफ इकोनॉमी, जिसके अंदर हम गवर्नमेंट इकोनॉमी और प्राइवेट इकोनॉमी दो पढ़ चुके हैं। उसके अलावा आज हम पढ़ेंगे mixed ECONOMY. Mixed ECONOMY का एक और नाम मैंने आपको बताया था, क्या है वो नाम? कंबाइंड ECONOMY, ठीक। वरना वैसे ही आप लोगों को याद हो जाने चाहिए अब इनके नेम्स। और अब ये mixed ECONOMY बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, सबसे पहले हम यही देखेंगे। देखिए, अगर जैसे हमारी गवर्नमेंट इकोनॉमी थी तो उसके अंदर अगर गवर्नमेंट का को कोई काम दे दिया जाए तो वो बहुत स्लो होगा, है ना, वो धीरे होगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर स्टेप्स भी बहुत होते हैं, मतलब किसी भी चीज़ को करने के लिए काफ़ी पेपर वर्क इन्वॉल्व हो जाता है और मतलब कॉन्सेप्ट एक लंबा हो जाता है और इसलिए वो इकोनॉमी थोड़ी स्लो हो जाती है, ठीक। लेकिन हाँ ये है कि पैसे उसके अंदर ज़रूर कम लगते हैं, मतलब वो चीज़ें सस्ती होती हैं अगर उस चीज़ में जाएँ तो। और दूसरा प्राइवेट इकोनॉमी, अगर सारा कुछ प्राइवेट को दे दिया जाए तो फिर तो वो बहुत ज़्यादा लूट लेंगे पब्लिक को, यानी कि मोनोपोली चला लेंगे वो अपना, है ना, प्राइवेट इकोनॉमी में, क्योंकि सारा कंट्रोल जो होता है वो प्राइवेट सेक्टर के हाथ में होता है। तो इसलिए एक प्रोफेसर जे एम केन्स थे, इन्होंने ये कॉन्सेप्ट नया निकाला कंबाइंड इकोनॉमी का, यानी कि mixed ECONOMY का एक कॉन्सेप्ट इन्होंने निकाला इन प्रोफेसर साहब ने। इन्होंने क्या करा, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों इकोनॉमिक्स को कंबाइन कर दिया, ठीक। इसके अंदर जैसे कि पहला पॉइंट क्या है, it is a economy where overall control are in hands of government and private sector. इस इकोनॉमी का रोल जो है, मतलब जो ओवरऑल कंट्रोल है वो दोनों के हाथ में होता है, गवर्नमेंट के हाथ में भी होता है प्लस प्राइवेट सेक्टर के हाथ में भी होता है, ठीक है। Second, all major decisions are taken by government as well as private. इस वाली इकोनॉमी में जो डिसीजंस लिए जाएँगे, मेजर डिसीजंस लिए जाएँगे, वो गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों के हाथों में है, मतलब दोनों से पूछ कर ही कोई डिसीजन आगे बढ़ेगा। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट सेक्टर की तरह खाली गवर्नमेंट ही आ, मतलब डिसीजंस लेगी और प्राइवेट की तरह सिर्फ प्राइवेट लेगी, नहीं, mixed ECONOMY में दोनों का ही डिसीजन काम करेगा, ठीक। और अगला है, all decisions are based on creating social welfare along with earning nominal profit. इसके अंदर नेक्स्ट क्या है, जैसे गवर्नमेंट इकोनॉमी में क्या था, उनका सारा का सारा फोकस ये था कि सोशल वेलफेयर पे था, और प्राइवेट इकोनॉमी में ह्यूज प्रॉफिट पे था कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। बट mixed ECONOMY में क्या हुआ कि उन्होंने बोला कि इसमें हम दोनों चीज़ें देखेंगे कि सोशल वेलफेयर भी देखेंगे प्लस नॉमिनल प्रॉफिट भी देखेंगे। ऐसा नहीं कि बिल्कुल फ्री में नहीं देंगे कोई चीज़, उसमें हम थोड़ा बहुत अपना प्रॉफिट रखेंगे। जैसे कि मान लीजिए आप सबको पता है, आप गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लें, वो बिल्कुल फ्री नहीं होता, उसमें थोड़ा सा पैसा जाता है, मतलब बहुत नॉमिनल फीस जाती है उसकी उसमें, ठीक है। तो वो क्या हो गया, अ, मतलब उसके अंदर सोशल वेलफेयर भी हुआ कि हर कोई अपने बच्चे को उसमें पढ़ा सकता है और बहुत कम फीस देकर। तो वो फीस क्यों ले रहे हैं, उनका नॉमिनल प्रॉफिट लेने के लिए। प्लस गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी आपको पता है, उसके अंदर भी गरीब लोग भी जाकर अपना इलाज करवा सकते हैं। उसके अंदर क्या होता है, सिर्फ आपको एक पर्ची कटवानी होती है, तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल वाले आपसे कोई फ़ी चार्ज नहीं कर रहे हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तरह बहुत बहुत मोटा मोटा बिल बनाकर नहीं दे रहे हैं आप लोगों को, सिर्फ थोड़ा सा पैसा आपसे वो ले रहे हैं, क्योंकि वो जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो नॉमिनल प्रॉफिट पे चलती हैं, नो प्रॉफिट नो लॉस वाले कॉन्सेप्ट पर, ठीक। तो ये क्या था आपका mixed economy था। तो अगर ये आपको लिखने को आए तो आप इसके अंदर इन प्रोफेसर का नाम ज़रूर डालेंगे, क्योंकि अगर इस तरह के एक दो चीज़ें आप ऐड कर देंगे अलग से तो आपका जो आंसर हो जाता है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है, प्रेजेंटिंग मतलब अच्छी मानी जाती है उसकी। और आपके जो मार्क्स हैं, मतलब टीचर को फिर आपको मार्क्स देने में कोई दिक्कत नहीं होती कि नहीं बच्चे ने ये चीज़ भी लिखा है, उसको पता है, it means वो रट कर नहीं आया है, उसने समझी है उस चीज़ को, ठीक है। तो mixed ECONOMY के अंदर सबसे पहले तो आप यही लिख दोगे कि इसका नाम कंबाइंड ECONOMY भी होता है और इसका जो कॉन्सेप्ट है वो प्रोफेसर जे एम केन्स ने दिया है। और ये आपके पॉइंट्स हो गए। अब आप गवर्नमेंट ECONOMY, प्राइवेट ECONOMY पढ़ते आ रहे हैं तो आपको बहुत ही ईजी लगी होगी mixed ECONOMY, क्योंकि दोनों का ही कॉम्बिनेशन इस इकोनॉमी के अंदर है, ठीक। अब इसका एग्जाम्पल क्या है, हमारा इंडिया है ना, इंडिया क्या है वो mixed ECONOMY का ही एग्जाम्पल है, क्योंकि इसके अंदर दो mixed ECONOMY चलती है, फुल्ली गवर्नमेंट या फुल्ली प्राइवेट ECONOMY हम इंडिया के अंदर नहीं होती है, mixed ECONOMY इसके अंदर होती है। अब हम लोग ये तीनों इकोनॉमीज पढ़ चुके हैं और मैंने आपको बताया है कि खा-, mixed ECONOMY नहीं कंबाइंड ECONOMY करके भी आ जाए तो भी आपको यही लिखना है, क्योंकि इसका ही दूसरा नाम क्या है, कंबाइंड ECONOMY, ठीक है। न, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप ये तीनों इकोनॉमीज को पढ़ें और इसको नोट करें। Thank you.